इस धरती के ऊपर भगवान के बाद सबसे बड़ी ताकत का नाम है गूगल। तो आज मैं गूगल कंपनी की ही गूगल ट्रेंड नाम की एक साइट का इस्तेमाल करके आप सबको पैसा कमाना सिखाने जा रहा हूं। हमेशा की तरह 100% free का तरीका तो है ही, साथ में 100% रियल और प्रैक्टिकल भी है दोस्तों। फिर चाहे आप कम पढ़े लिखे हैं, ज्यादा पढ़े लिखे हैं, आप स्टूडेंट हैं, housewife हैं, जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, या अभी आप खाली बैठे हैं, तो आप सभी बिना एक पैसा लगाए एक बिल्कुल रियल और प्रैक्टिकल तरीके से अपना एक लॉन्ग टर्म काम धंधा सेट कर सकते हैं और पहले ही दिन से कमाई शुरू कर सकते हैं। पूरी जानकारी पाने के लिए आप अंत तक मेरे साथ इस कमाल की वीडियो में बने रहिए। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? जैसा कि आप जानते ही हैं, मेरा नाम है Sanjiv Kumar Jindal. मैं पिछले उनतीस तीस सालों से एक एचआर रिक्रूटमेंट प्रोफेशनल हूं और इतने सालों के एक्सपीरियंस के दम से मैं आप सबके लिए part time job, full time job, work from home और फ्रीलांसिंग से रिलेटेड वीडियोस बनाकर रेगुलरली लेकर आता हूं। और एक रुपया तो बहुत बड़ी बात है दोस्तों, मैं आप में से किसी की भी जेब से एक पैसा भी कहीं खर्च या इन्वेस्ट नहीं होने देता हूं। देखिए दोस्तों, गूगल कंपनी की ही एक साइट है जिसका नाम है गूगल ट्रेंड। जैसा कि थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, ये साइट हमें यह बताती है कि किसी भी देश के लोग सबसे ज्यादा किस बारे में गूगल के ऊपर सर्च कर रहे हैं। यानी कि एग्जाम्पल के लिए अगर हम गूगल ट्रेंड नाम की साइट पर ढूंढें कि भारत के लोग आज की डेट में किन किन टॉपिक्स के बारे में सबसे ज्यादा गूगल सर्च करके जानकारियां पाना चाह रहे हैं, तो ये साइट हमें तुरंत उन टॉप टेन टॉपिक्स के बारे में जानकारी दे देती है। और ये साइट ये सब डेट वाइज बताती है कि आज किन टॉपिक्स के बारे में सर्च कर रहे थे भारत के लोग, कल किन टॉपिक्स के बारे में सर्च कर रहे थे, परसों किन टॉपिक्स के बारे में सर्च कर रहे थे, यानी कि डेट वाइज। तो जैसी जानकारियां भारत के लोग ढूंढ रहे हैं वही जानकारियां हम उनको देकर लाखों रुपया कमा सकते हैं दोस्तों। ये मैं आज आपको सिखाऊंगा आज के वीडियो में पूरी डिटेल में। ये लाखों रुपया सुनने में आप में से कुछ लोगों को बहुत ज्यादा लग रहा होगा, आपको हैरानी हो रही होगी, यार इतना ज्यादा कैसे। आप हैरान मत होइए दोस्तों, सोशल मीडिया पर अगर आप वही सब जानकारियां जनता को दे देते हैं जो जनता को चाहिए, तो आप लाखों रुपए छोड़िए दोस्तों, करोड़ों रुपया भी कमा सकते हैं। ये YouTube आपके सामने है, देखिए आप जरा इसको YouTube को खंगाल कर देखिए, आपको न जाने ऐसे कितने वीडियोस मिल जाएंगे जिनमें बहुत साधारण से दिखने वाले महिला पुरुष आपको ये कहते हुए मिलेंगे कि वो YouTube से 10 लाख 20 लाख रुपया यूं कमा रहे हैं, और वो ये इतना ज्यादा पैसा कैसे कमा रहे हैं। सिर्फ वही जानकारियां अपने वीडियोस में देकर जो जानकारियां आप जैसी जनता, आप जैसे लोगों को चाहिए। बस यही गेम है दोस्तों, और कुछ भी नहीं है। बस सिर्फ फर्क ये है, आप सिर्फ YouTube या सोशल मीडिया पर ये जानकारियां देखते रहते हैं, आप कमाते कुछ नहीं, यूट्यूबर या ब्लॉगर ही कमाते रहते हैं। आज के वीडियो में आप कमाना शुरू कर देंगे आज का वीडियो देख के। तो आज के वीडियो में मैं आपको एक बिल्कुल नए तरीके से 100% free में कमाई करना सिखाऊंगा। जैसे एक बच्चे का हाथ पकड़कर सिखाते हैं, बिल्कुल वैसे ही धीरे-धीरे पूरी बारीकी से सिखाऊंगा आपको। पर सबसे पहले आपको सारे स्टेप्स बता दूं कि क्या-क्या सिखाऊंगा आज के वीडियो में। तो सबसे पहले हम सिर्फ एक मिनट में गूगल ट्रेंड साइट से लेटेस्ट टॉपिक्स की एक लिस्ट निकाल लेंगे। उसके बाद उस लिस्ट में से सिर्फ एक किसी टॉपिक को मेरे एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से चलने वाले ऑनलाइन टूल पर डालकर एक ऑर्डर या प्रॉम्प्ट निकाल लेंगे। और आज मैं ये अपना ऑनलाइन टूल आप सबको free में दे दूंगा। ये नया कमाल का ऑनलाइन टूल मेरे स्टाफ ने अभी दो तीन दिन पहले ही बनाया आप सबके लिए। और फिर मेरे ऑनलाइन टूल से निकले इस प्रॉम्प्ट या ऑर्डर को हम ChatGPT साइट पर डालकर free में एक आर्टिकल लिखवा लेंगे जो आपको 2023 तक की यानी लेटेस्ट जानकारियों से भरे आर्टिकल लिख कर देगा। और ये कमाल मेरा ऑनलाइन टूल ही करेगा दोस्तों, अन्यथा ये ChatGPT सिर्फ 2021 यानी दो साल पुरानी तक की ही जानकारियों वाले आर्टिकल लिखकर दे पाता था अभी तक। पर अब मेरा टूल इस ChatGPT से लेटेस्ट जानकारियों से भरे आर्टिकल भी लिखवा लेगा। उसके बाद हम उस आर्टिकल को एक नया blogging अकाउंट बनाकर उसमें डाल देंगे। फिर उसमें कुछ ऐसी सेटिंग्स करेंगे जिससे हम पहले ही दिन से कमाई कर सकेंगे। जी हाँ, पहले ही दिन से कमाई कर सकेंगे, वो भी बिल्कुल एक नए बने हुए ब्लॉगर के अकाउंट से। अब आप में से कुछ लोग सोचेंगे कि ऐसी ही जानकारी तो पहले भी कुछ दूसरे यूट्यूबर्स ने अपने वीडियोस में दी है, तो फिर मेरे इस आज के वीडियो में ऐसी क्या खास बात है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जिन दूसरे यूट्यूबर्स ने आपको ऐसी ही जानकारियां दी हैं उनकी तो नियत ही ठीक नहीं थी। वो चाहते ही नहीं थे कि आप एक कामयाब ब्लॉगर बनकर कमाई करें। वो तो सिर्फ आपको कुछ पेड सर्विसेज जैसे कि पेड डोमेन या होस्टिंग बेचने आए थे अपने वीडियोस में, जबकि आपको पेड डोमेन या होस्टिंग की जरूरत ही नहीं है एक कामयाब ब्लॉगर बनकर कमाई करने के लिए, और ये आपको आज तक पता ही नहीं था। इसके अलावा बाकी सभी यूट्यूबर्स तो बस यही राग अलापते रहे आज तक कि ChatGPT साइट से सिर्फ 2021 तक की जानकारियों वाले ही आर्टिकल लिखवाए जा सकते हैं, जबकि मेरे ऑफिस स्टाफ ने सिर्फ दो घंटे की रिसर्च करके इसका तोड़ निकाल लिया कि कैसे इस ChatGPT साइट से 2023 तक की जानकारियों वाले भी आर्टिकल लिखवाए जा सकते हैं। तो कहने का मतलब दोस्तों ये है कि कमाई करने की जानकारियां देने वाले दूसरे यूट्यूबर्स तो बस पांच या दस मिनट्स के वीडियोस बनाकर डालते हैं, वो तो उनमें बस कुछ कच्ची पक्की जानकारियां देकर निकल जाते हैं और आपके पल्ले कुछ नहीं पड़ता, कमाई करना तो दूर की बात है। इसीलिए तो आप आज तक कुछ कमाई नहीं सकें। लेकिन मेरा ये आज का वीडियो ऐसी बहुत सारी मिस इन्फॉर्मेशन का भंडाफोड़ तो करेगा ही, साथ में आपको रियल तरीके से कमाई करना भी सिखाएगा। खैर, तो ये मेरी गारंटी है दोस्तों कि इस आज के वीडियो के खत्म होने से पहले आप में से हर व्यक्ति बिना अपने हाथों से कोई आर्टिकल लिखे बिना भी एक कामयाब ब्लॉगर बनकर अब पहले ही दिन से कमाई शुरू कर पाएगा, और ये सब होगा हंड्रेड परसेंट free में। तो चलिए सारा प्रोसेस आपको सिखाना शुरू करता हूं। अब दोस्तों आपके सामने Google की वो साइट खुली हुई है जिसके जरिए मैं आज आपकी दुनिया में पहली बार कमाई करवाऊंगा और हंड्रेड परसेंट रियल तरीके से आज तक ऐसा किसी ने नहीं बताया है। मैं आज आपको अपना ही हंड्रेड परसेंट free में एक कमाल का ऑनलाइन टूल दे दूंगा जो मैंने अपनी एक साइट पर डलवाया है, उसका इस्तेमाल करना सिखाऊंगा और आपको दिखाऊंगा और सिखाऊंगा कैसे आप धरती के ऊपर दूसरे सबसे बड़े भगवान गूगल के जरिए कैसे कमाई करेंगे। मैंने इस साइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। क्लिक करते इस तरह से आपके laptop डेस्कटॉप पर खुल जाएगी। अब ये रहा मेरा मोबाइल फोन आपकी आंखों के सामने, उसी लिंक पर क्लिक करने से ये गूगल ट्रेंड नाम की साइट मेरे मोबाइल फोन पे भी खुल गई, आपके मोबाइल फोन पे भी खुल जाएगी। तो आपके पास अगर laptop या डेस्कटॉप नहीं है तो भी आप इस गूगल ट्रेंड नाम की साइट के जरिए आज कमाई करना शुरू कर देंगे। समझ गए, ये मेरी गारंटी है। फिलहाल मैं अपना मोबाइल फोन आपके सामने से हटा के आगे का काम आपको अपने laptop पर ही दिखाऊंगा। अब मैं वापस आपको laptop पर लेकर आ चुका हूं। अब देखिए जहां लिखा हुआ है ट्रेंडिंग नाउ, यहां क्लिक करने से आपकी कंट्री इंडिया आपको यहां पर दिख जाएगी। अगर आप किसी और कंट्री में हैं तो ये गूगल ऑटोमेटिकली आप ही की कंट्री यहां दिखाएगा और ये भी दिखाएगा कि किस डेट को आपने इसको खोला है। जैसे कि मैंने इसको 26 अक्टूबर 2023 को आज रिकॉर्ड करके आपको दिखाने के लिए खोला है, ठीक है। अब यहां पर आज की डेट में भारत में गूगल के ऊपर सबसे ज्यादा क्या सर्च किया जा रहा है डालकर, ठीक है, एक लाख सर्चेस अभी तक हो चुके हैं और अभी तक सिर्फ बारह बज के चालीस मिनटों में भारत के अंदर, ठीक है। और अभी तक इस तरह की सर्च ये डालकर एक लाख लोगों ने कर ली है, एक लाख से ज्यादा। उसके बाद ये दूसरा ट्रेंड है, ये तीसरा है, उसके बाद ये चौथा है, ये पांचवा है। देखिए इतने सारे टॉपिक आपको यहाँ पर दिख जाते हैं। कहने का मतलब ये है, हो सकता है आप इन टॉपिक्स को गूगल के ऊपर सर्च ना कर रहे हो, पर भारत के अंदर अभी तक हजारों लोग इन पर्टिकुलर टॉपिक्स को सर्च करके गूगल के ऊपर उनसे रिलेटेड आर्टिकल्स या वीडियोस को देख चुके हैं या देखना चाहते हैं। ये ट्रेंडिंग है। अब इन्हीं तरह के आर्टिकल्स मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप बना लेंगे बिना कुछ किए, सिर्फ कॉपी पेस्ट करके एक हंड्रेड परसेंट free की साइट का इस्तेमाल करके। तो इससे ये होगा दोस्तों कि जो ट्रेंडिंग के टॉपिक्स हैं उनसे रिलेटेड आपके पास आर्टिकल्स आ जाएंगे। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कैसे उन आर्टिकल्स को ब्लॉगर नाम की साइट पर डाल देना है, वहां पर free में रजिस्ट्रेशन करके अपना एक अकाउंट बना लेना है और वहां पर फिर लोग आएंगे ही, क्योंकि ट्रेंडिंग टॉपिक्स से रिलेटेड आर्टिकल्स हर कोई पढ़ना चाहता है, ठीक है। आप थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कल की डेट यानी एक दिन पहले की डेट के ट्रेंडिंग टॉपिक भी आपको दिख जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पिछले कुछ दिनों के ट्रेंडिंग टॉपिक्स गूगल ट्रेंड नाम की इस साइट के ऊपर दिख जाते हैं। यानी कि गूगल खुद ही आपको ये कह रहा है कि उसकी एक free की गूगल ट्रेंड नाम की साइट पर आ जाओ और देख लो कि आप जिस देश में भी रहते हैं उस देश के लोग आज, आज से एक दिन पहले और उससे कुछ दिन पहले तक किस तरह के टॉपिक्स को गूगल के ऊपर ढूंढ रहे थे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है दोस्तों, जो अगर आपको मिल जाती है और मेरा आप वीडियो देख रहे हैं या आप आखिर तक देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा कैसे इस जानकारी का ठीक इस्तेमाल करके आप पैसा छाप सकते हैं दोस्तों। अब यहां पर हमने किसी भी एक टॉपिक को कॉपी कर लेना है जो सबसे ज्यादा सर्च किया जा रहा है, ठीक है। मैं इसको यहां पर क्लिक कर दूंगा और उसके बाद ये इस तरह से खुल जाएगा और मैं उसके बाद इसको यहां से इस टॉपिक को कॉपी कर लूंगा। अब दोस्तों मैं आपको अपने ही एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से चलने वाले ऑनलाइन टूल पर लेकर चलूंगा और दिखाऊंगा कि कैसे इस पर्टिकुलर टॉपिक को वहां डाल देना है और उसके बाद उस मेरे ऑनलाइन टूल का इस्तेमाल करके एक प्रॉम्प्ट या ऑर्डर या आदेश जनरेट कर लेना है और उसके बाद उस प्रॉम्प्ट या आदेश या ऑर्डर को ChatGPT नाम की एक साइट पर डालकर हमने इसी टॉपिक से रिलेटेड एक शानदार आर्टिकल लिखवा लेना है जो अप टू डेट होगा। अन्यथा आपने सुना होगा दोस्तों कि ChatGPT सिर्फ 2021 तक के ही लेटेस्ट जानकारियां आपको देता है, 2023 तक की नहीं देता है। लेकिन जो मेरा कमाल का ऑनलाइन टूल है वो ChatGPT के इस कोड को या इस सीक्रेट को तोड़ देता है और ChatGPT से सारी लेटेस्ट जानकारी लिखवा लेता है, ठीक है। और वहां से जो भी आपको मिलता है वो कॉपीराइट free होता है, ये आप जानते ही हैं, और free का तो होता ही है, ठीक है। तो यही तो कमाल है जो मेरे वीडियोस में आप लोगों को देखने को मिलता है। ओके, खैर मैं अभी फिलहाल इस टॉपिक को अपने एक खास ऑनलाइन टूल का इस्तेमाल करके आदेश या प्रॉम्प्ट जनरेट करके आपको दिखाता हूं। और वो मैंने टूल कहां डलवाया, अपनी एक साइट पर डलवाया, चलिए वहां लेके चलता हूं। अब आपके सामने मेरी साइट खुली हुई है all free store dot com. मैंने इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। जैसे ही आप खोलेंगे सबसे ऊपर जहां टूल्स का सेक्शन है यहाँ ले जाएंगे तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है ब्लॉगर प्रॉम्प्ट जनरेटर, ठीक है। प्रॉम्प्ट का मतलब होता है आदेश या ऑर्डर आसान भाषा में, ठीक है। तो ब्लॉगर के ऊपर प्रॉम्प्ट जनरेटर पर क्लिक करेंगे, एक छोटा सा विज्ञापन खुलेगा, इसको बंद कर देंगे। अब आपके सामने ये मेरा टूल खुल जाता है। यहाँ फिर से लिखा हुआ है ब्लॉगर प्रॉम्प्ट जनरेटर, जहां लिखा है एंटर टॉपिक नेम। ये मैंने टॉपिक का नाम यहाँ कॉपी पेस्ट कर दिया, कॉफी विद करण, ठीक है। अब ये दिखा रहा है सेलेक्ट ईयर, तो ये मैंने 2023 सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यही कमाल है दोस्तों कि आपने सुना होगा कि ये जो ChatGPT है ये सिर्फ 2021 तक के ही आर्टिकल आपको देता है, यानी जितनी भी जानकारियां 2021 तक आई होंगी Google के ऊपर या कहीं पर भी, सिर्फ उन्हीं जानकारियों को मिलाकर ChatGPT आपको एक आर्टिकल लिखकर देता है। लेकिन मेरा ये जो टूल है ब्लॉगर प्रॉम्प्ट जनरेटर, बेसिकली ये इस तरह का एक आदेश निकालकर आपको दे देता है। उस आदेश को अगर आप ChatGPT पे डालते हैं तो ChatGPT फिर उसी टॉपिक को लेटेस्ट यानी 2023 तक के हिसाब से बनाकर आपको देता है, ठीक है। ये फर्क है। अब जनरेट प्रॉम्प्ट पर क्लिक करेंगे तो देखिए ये आपके सामने एक प्रॉम्प्ट लिखा हुआ आ गया। यहाँ लिखा हुआ है write an article on coffee with Karan in 2023 in British English with human touch writing. All article should be SEO optimise, so write article with coffee with Karan keyword in every paragraph in 1000 words. अब इसको यहां से कॉपी कर लेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे तो ये वाला प्रॉम्प्ट या आदेश या ऑर्डर कॉपी हो गया। अब हम ChatGPT पे जाएंगे और वहां पर इस आदेश या प्रॉम्प्ट या ऑर्डर को डालकर इससे रिलेटेड एक आर्टिकल कॉपीराइट free उससे लिखवा लेंगे। वो मैं आपको लिखवाना सिखाता हूं। अब आपके सामने ChatGPT नाम की साइट खुली हुई है, मैंने इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है। क्लिक करते ही इस तरह से आपके laptop, डेस्कटॉप या मोबाइल फोन पे खुल जाएगी, जहां लिखा है गेट स्टार्टेड साइन अप। पहली बार अगर आ रहे हैं तो यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद ये पेज खुलेगा, छोटा सा रजिस्ट्रेशन होता है जहां लिखा है कंटिन्यू विद Google, क्लिक कर देंगे। ऐसा करते ही आप अपने laptop, मोबाइल फोन के उस सेक्शन में पहुंच जाएंगे जहां आपके सारे जीमेल आईडी अभी तक जो आपने बनाए होंगे ये आपको दिख जाएंगे। उसमें से किसी एक जीमेल आईडी पर क्लिक करिए और आपका रजिस्ट्रेशन हो गया बस।
उसके बाद ये आपको आपका नाम दिखा देगा जो आपने जीमेल आईडी सेलेक्ट की थी, उसको बनाते समय जो आपने नाम डाला होगा आपको यहाँ दिख जाएगा। आप चाहे तो इसे बदल सकते हैं, अपना बर्थडे आपने यहाँ पर डाल देना है, पहले मंथ डालना है, फिर डे डालना है, फिर ईयर डालना है, कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है। मैंने भर दिया और कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। उसके बाद आपके सामने ये पेज खुलेगा, यहाँ आपने अपना एक मोबाइल नंबर डाल देना होता है। यहाँ पर एक ओटीपी ये आपको whatsapp से भी भेज सकता है, एसएमएस से भी भेज सकता है। अगर आपको ओटीपी whatsapp से चाहिए तो यस कर दीजिए, अगर आपको एसएमएस के जरिए चाहिए तो आप नो कर दीजिए, तो ऑटोमेटिकली फिर एसएमएस आता है, ठीक है। तो फिलहाल मैंने नो कर दिया फोन नंबर डालने के बाद, क्योंकि मुझे ओटीपी एसएमएस से चाहिए। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ आ गया, आपको ओटीपी आएगा एसएमएस के जरिए, यहाँ क्लिक करेंगे। हो सकता है कभी-कभी आपको ये एक पजल भी सॉल्व करने के लिए दे या कैप्चा भरने के लिए दे। उसके बाद हो सकता है आपको इस तरह का एक कैप्चा या पजल ये भरवाए, ओके, ताकि इसको ये पता चले कि आप एक इंसान हैं, कोई रोबोट नहीं है, इस फैसिलिटी का गलत इस्तेमाल नहीं करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये लिख रहा है कि ये जो हाथ है इसकी तरफ ये एनिमल का सिर घुमाना है, तो मैं इस तरह से इसको घुमाऊंगा तो देखिए इस तरह से घूम गया, ये आपको अलग आएगा। उसके बाद सबमिट कर देंगे। इस तरह की आपको तीन पजल सॉल्व करने के लिए आएंगी, ठीक है। और उसके बाद आपके पास एक ओटीपी आ जाएगा, छह डिजिट का, यहाँ डाल देंगे, ऑटोमेटिकली ले लेता है। अब आपके सामने ये पेज खुला हुआ दिखेगा जहां लिखा है ChatGPT 3.5, इसका मतलब ये लेटेस्ट है, ChatGPT 4 नहीं लेना है, ये पेड ऑप्शन है, इसका कोई फायदा नहीं है, हमने चेक कर लिया है। अब नीचे आएंगे, देखिए जहां लिखा है सेंड अ मैसेज, यहां पर हमने वो प्रॉम्प्ट या आदेश डाल देना है जो मेरे टूल ने आपको बनाकर दिया है, ओके। और उसके बाद यहां क्लिक करेंगे तो ये ChatGPT नाम की साइट जिसका मालिक है एलन मस्क, जो दुनिया का सबसे रईस व्यक्ति है, वो एक तरह का सनकी व्यापारी है, यूएसए का एक अरबपति है, उसी ने ये साइट बनाकर दुनिया के हर व्यक्ति के मोबाइल फोन के जरिए इस सुपर मानव को, जिसका नाम है ChatGPT, हर किसी के हाथ में पकड़ा दिया है। इस पर्टिकुलर साइट ने न जाने कितने हजारों लाखों ऐसे कंटेंट राइटर्स को बेरोजगार कर दिया है जो पहले कंटेंट लिखते थे। अब ये जो साइट है ChatGPT, ये वो हर कंटेंट हर टॉपिक से रिलेटेड 2-3 मिनट के अंदर उतने ही शब्दों का लिखकर आपको दे देती है जैसा आपको चाहिए होता है, ठीक है। एसईओ ऑप्टिमाइज्ड का मतलब ये होता है कि सर्च इंजन में सबसे ऊपर आपका आर्टिकल कैसे आएगा, उसमें कौन से शब्द कीवर्ड्स डालने हैं, ये ChatGPT नाम का सुपर मानव ऑटोमेटिकली आपको लिखकर दे देता है। और जो मेरा टूल है वो ये गजब करता है, जो मैंने आपको आज गिफ्ट कर दिया है। पहली बार दुनिया में इस तरह का टूल किसी के भी सामने मेरे इस वीडियो के जरिए, मेरे चैनल के जरिए ही दुनिया तक पहुंच रहा है दोस्तों। अब वो टूल कमाल ये करता है दोस्तों कि ChatGPT बेसिकली अगर आप कभी भी देखेंगे कि गूगल सर्च भी कर लीजिए, ये दिखाता है कि ChatGPT के जरिए आप जो भी जानकारी निकालते हैं आर्टिकल की शक्ल में या किसी भी शक्ल में, वो 2021 तक की जानकारी होती है। लेकिन जो मेरा टूल है जो मैंने आज आपको गिफ्ट में दिया है, वो इस तरीके से आर्टिकल लिखवाता है, आदेश निकाल कर आपको देता है यहाँ डालने के लिए, या प्रॉम्प्ट जिसको कहते हैं, कि जिसके अंदर लेटेस्ट 2023 तक की जानकारियां आर्टिकल के अंदर ये ChatGPT आपको लिख कर दे देता है। ये आज से पहले पॉसिबल नहीं था दोस्तों। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं पैराग्राफ बनाकर ये आपको एक आर्टिकल दे दिया गया है जो इस टॉपिक से रिलेटेड है, जिसका नाम है कॉफी विद करण, और ये 2023 तक का लेटेस्ट है, ब्रिटिश इंग्लिश के अंदर लिखा गया है, जो सारी दुनिया में पढ़ी जाती है, सीखी जाती है, बोली जाती है, ठीक है। एक रियल इंटरनेशनल लैंग्वेज है, ठीक है। और इसके अंदर एक ह्यूमन टच राइटिंग का इस्तेमाल किया गया है, यानी इंसान जैसे लिखता है उसी तरह से इसको लिख कर दिया गया है। और जितने शब्दों में आप लिखवाना चाहें यहाँ आप बदल सकते हैं, आप 500 शब्द भी कर सकते हैं, 10,000 भी कर सकते हैं, उसी हिसाब से यहाँ पर आपको बनाकर ये आर्टिकल मिल जाता है। आप चाहें तो रीजनरेट पर क्लिक करके एक दो बार इस आर्टिकल को दोबारा से लिखवा सकते हैं उसी प्रॉम्प्ट, आदेश या ऑर्डर पर ही। इससे ये होता है कि बेसिकली एक सुपर मानव है, ये हर बार नई नई चीजें सीखता है। जब आपने इसको ये वाला आदेश दिया तो इसने आपको एक आर्टिकल लिख कर दे दिया। आप रीजनरेट पर क्लिक करके इससे दूसरी तीसरी बार जरूर लिखवाइए, ये हर बार वही आर्टिकल उसी टॉपिक के ऊपर बेहतर तरीके से हर बार आपको निकाल कर देता है। ये हमने रिसर्च कर ली है, ठीक है, तो इसलिए ये जरूर करना है। देखिए दोस्तों, मैं आपको अपने 30-32 साल के अनुभव से ये छोटे-छोटे नुक्ते जो बता देता हूं, इन्हीं से फेलियर और सक्सेस का फर्क बन जाता है, ठीक है। तो इसलिए वीडियो पूरा देखा कीजिए। मेरा इंटरेस्ट बड़े वीडियो बनाने का आपको बोर करने का नहीं है, आपकी कमाई वाकई में शुरू कराने का है, क्योंकि अभी तक तो आपकी कमाई शुरू नहीं। आप जो दूसरे यूट्यूबर्स के वीडियोस देखते हैं या कोई कोर्स करते हैं उनसे आप नहीं कमा सके, समझ गए। अब देखिए ये जनरेट हो गया दूसरी तीसरी बार। अब मैं इस आर्टिकल को कॉपी कर लूंगा। सबसे पहले तो मैं ये टाइटल को ही कॉपी कर लूंगा, क्योंकि ये टाइटल भी जो है इसी ChatGPT नाम की साइट ने हमें बनाकर दिया है, ठीक है। और ये इस तरह का बनाया गया है कि ये सर्च में ऊपर आएगा जब आप इसको अपने नए बने हुए blogging के अकाउंट पर डालेंगे। और आप चिंता मत कीजिए दोस्तों, आपको ये जो blogging का नया अकाउंट मैं अभी बनाना सिखाऊंगा, इसमें आपको डोमेन और होस्टिंग सारी उम्र लेनी नहीं पड़ेगी, ठीक है, ये हमेशा free रहेगी। तो अब मैं आपको blogging का एक नया अकाउंट बनाना और उसके ऊपर इस टाइटल के साथ इस आर्टिकल को डालना सिखाता हूं प्रॉपर तरीके से, ताकि आप उससे कमाई कर सकें। अब आपके सामने ये blogger डॉट कॉम नाम की साइट खुली हुई है। जिन यूट्यूबर्स ने अभी तक इस साइट से रिलेटेड वीडियोस बनाकर डाले हुए हैं, कई ऐसे यूट्यूबर्स हैं जो blogging से रिलेटेड दर्जनों सैकड़ों वीडियोस बनाकर अपने YouTube चैनल्स पर डाल चुके हैं, लेकिन वो आपको एक बहुत बड़ी मिसगाइडेंस देते हैं, यानी आपको मिसगाइड करते हैं ये कह के कि आपको यहाँ पर अपना, जब भी आप अपना कोई blogging का नया अकाउंट बनाते हैं तो आपको डोमेन और होस्टिंग या सिर्फ डोमेन ही खरीदना पड़ेगा, ठीक है। और वो ऐसा करने के बाद कोई डोमेन बेचने वाली किसी प्राइवेट कंपनी की लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा देते हैं। आपको कहते हैं कि वहां से 400-500 रुपया खर्च करके आप हर साल यहां से एक डोमेन खरीदेंगे और उसको रिन्यू करेंगे, ठीक है। यानी आपका 400-500 रुपए का खर्चा साल का वो शुरू करवा देते हैं और आपको अभी तक ये नहीं पता कि आपका ये जो blogging का अकाउंट नया बनने जा रहा है, आप इससे एक धेले की भी कमाई भी करेंगे कि नहीं, यानी खर्चा पहले शुरू करा देते हैं। और हमने ब्लॉगर नाम की इस कंपनी की जो कस्टमर केयर डिपार्टमेंट है उनको एक ईमेल लिखी कि भैया आप हमें ये बताइए कि क्या हमें ब्लॉगर का अकाउंट बनाकर blogging करने के लिए बाहर से किसी प्राइवेट कंपनी का डोमेन इसमें लगाना पड़ता है। तो उनकी तरफ से देखिए क्या जवाब आया, आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है। उन्होंने लिखा, खुद ब्लॉगर की टीम ने, उनके कस्टमर केयर डिपार्टमेंट ने, ठीक है, हमें यह लिखा, उनके ऑफिशियल स्टाफ ने जवाब दिया, नहीं उसकी कोई जरूरत नहीं है, आप बिल्कुल ऐसा मत कीजिए, किसी प्राइवेट कंपनी का कोई भी अलग से डोमेन लेकर आपने ब्लॉगर के अपने अकाउंट में नहीं लगाना है। जो भी आपको ऐसा कहता है वो आपको मिसगाइड कर रहा है, उसका कोई बेनिफिट नहीं है, उससे कोई भी एक्स्ट्रा एडवांटेज आपको नहीं होने वाला है, उससे कहीं पर भी आपके पास ज्यादा ट्रैफिक नहीं आने वाला है। देखिए सब कुछ साफ साफ ब्लॉगर के ही ऑफिशियल स्टाफ ने हमें जानकारी दी है, ठीक है। इस तरह की जानकारी अभी तक YouTube पर किसी ने आप लोगों को दी नहीं, आप तो बेवकूफी बनते रहे, इसीलिए अभी तक आप ब्लॉगर से कमाई शुरू ही नहीं कर सके, क्योंकि जिन लोगों ने आपको गाइड किया कि blogging से कैसे कमाई करें, उनकी इंटेंशन, उनकी नियत ही खराब थी, और ये बात साबित हो गई यहाँ पर जो मैंने आपको दिखा दी। खैर अब मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पर आपने अपना एक नया blogging का अकाउंट कैसे बनाना है। क्रिएट योर ब्लॉग पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आप अपने किसी भी जीमेल आईडी को सिलेक्ट कर लेंगे, क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने ये ऊपर एक विंडो खुली हुई दिखेगी, ये आपके लिए नहीं है, ये उन लोगों के लिए है जो यूरोप में है, ठीक है। आप भारत में या एशिया में हैं तो आप इसको इग्नोर कर दीजिए, बस इसको यहाँ से बंद कर दीजिए, ये बार बार आती रहती है। अब ये आपसे कह रहा है कि आप अपना जो ब्लॉग नया अकाउंट बना रहे हैं, blogging करके कमाई शुरू करने जा रहे हैं, उसका एक नाम रख लीजिए, ठीक है। तो आप कुछ भी नाम रख सकते हैं, जो मैं रखूंगा आपने नहीं रखना है। तो मैंने नाम रख लिया ट्रेंडिंग न्यूज, आप बीच में एक स्पेस दे सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया। उसके बाद आपके सामने ये पेज खुलेगा। यहाँ आपने अपना जो नया blogging का अकाउंट खोलना है उसका एक यूआरएल बनेगा, यानी कि ये वो लिंक होगा जिसको आप अपने यारों दोस्तों या किसी से भी शेयर भी कर सकते हैं। आप किसी को कह सकते हैं कि आपने एक blogging का नया अकाउंट बनाया है, अब आप यहाँ से कमाई करने वाले हैं। इसके ऊपर हर तरह के लेटेस्ट टॉपिक, जो ट्रेंडिंग टॉपिक होते हैं google के ऊपर, वो किसी को भी पढ़ने के लिए दिखेंगे, समझ गए। तो ये आप अपनी तरफ से डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कैसा यूआरएल चाहिए, कैसा एड्रेस चाहिए। ओके, मैं आपको डालकर दिखा देता हूं। अगर ये पर्टिकुलर एड्रेस अवेलेबल है, ठीक है, तो ये दिखा देगा, अन्यथा आपको कह देगा भैया ये तो किसी ने ले रखा है, कुछ और डाल लीजिए, तो आपने और डाल देना है। फिलहाल मैं कुछ भी और आपको दिखाने के लिए या टाइप करता हुआ चला जाता हूं, तो हो सकता है कि वो मुझे मिल जाए। अब देखिए ये मिल गया। ओके, आप ऐसा मत बनाइएगा, अलग बनाइएगा। ओके, अब आपका जो यूआरएल बन गया या आपका ये जो नया blogging का अकाउंट बन गया है, उसका जो एड्रेस है या कह लीजिए डोमेन नेम है वो ये हो गया trending news one two three seven dot blogspot dot com और ये सारी उम्र free रहेगा। ब्लॉगर नाम की ये साइट इस नए आपके बने हुए blogging अकाउंट को जिसका ये डोमेन नेम है सारी उम्र free रहेगा, आपको कभी भी इसको रिन्यू नहीं करना पड़ेगा। दूसरे यूट्यूबर आपको ये कहते हैं कि यहाँ पर आप किसी प्राइवेट कंपनी का डोमेन नेम लगाइए, उससे आपको फायदा होगा, घंटा फायदा नहीं होता है। हमने ब्लॉगर के ऑफिशियल जो कस्टमर केयर डिपार्टमेंट है उनसे कम्युनिकेशन किया, मैंने उस कम्युनिकेशन की प्रूफ आपके सामने, आपकी आंखों के सामने दिखाया, जिसमें उन्होंने लिखा है जी नहीं, उसका कोई फायदा नहीं होता है। ओके, तो आपको अभी तक बेवकूफ़ बनाया गया। जो यूट्यूबर आपको ये कहते हैं कि अगर blogging से कमाई करनी है तो डोमेन खरीद लीजिए, उनके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखे हुए एक लिंक पर क्लिक करके प्राइवेट पार्टी से डोमेन खरीदिए 400-500 रुपए का, और अगर आप उस पर्टिकुलर यूट्यूबर का कोई कोड लगा देते हैं तो आपको 100 रुपए का बेनिफिट भी मिल जाएगा। वो आपको स्कैम कर रहे हैं, वो आपको बेवकूफ़ बना रहे हैं दोस्तों, ठीक है। इसीलिए अभी तक आप blogging से कमाई नहीं कर सके, क्योंकि उनकी इंटेंशन तो आपकी जेब काटने की थी, वो आपको सिखाना कभी भी नहीं चाहते थे। आप ऐसे ब्लॉगर्स के दर्जनों वीडियोस देख चुके इस उम्मीद से कि आप blogging से कमाई कर लेंगे, आपने जीरो कमाया है। आप खुद खोल के देखिए अपने <laughs> अकाउंट में व्यूज ही नहीं आते हैं, कोई आता ही नहीं आपके चैनल के ऊपर जो आपने ये blogging का अकाउंट बनाया है, क्योंकि आपने जिन यूट्यूबर्स के वीडियोस देखकर यह बनाया है उन्होंने आपको बेवकूफ बनाया है, गलत जानकारियां दी हैं। खैर, अब मैं नेक्स्ट पर क्लिक करूंगा। अब आपने यहाँ पर एक डिस्प्ले नेम रख लेना है, मैंने ट्रेंडिंग न्यूज ही रख लिया। आप 200 कैरेक्टर्स तक का कुछ भी लिख सकते हैं, जो मैंने लिखा है ऐसा मत लिखिएगा। फिनिश पर क्लिक कर दिया। उसके बाद बस आपको ये पेज दिखेगा, आपका रजिस्ट्रेशन हो गया free के अंदर, डोमेन सारी उम्र free रहने वाला आपको मिल गया, होस्टिंग सारी उम्र free रहने वाली आपके पास आ गई, ठीक है। अब आपके सामने ये जो पेज खुला है, यहाँ पर हम अपना एक नया ब्लॉगर का अकाउंट बनाएंगे, उसमें थीम सेलेक्ट करेंगे, उसको सुंदर सा बनाएंगे और उसके बाद हमने ChatGPT से जो एक आर्टिकल लिखाया है, ओके, वो यहाँ पर डालकर मैं आपको दिखाऊंगा पोस्ट कैसे करना है। और वो Google ने आपको सजेस्ट किया है कि वो ट्रेंडिंग है आज की डेट में, ओके, जिसके ऊपर भारत में ही एक लाख लोग देख चुके हैं कुछ ही घंटों के अंदर। उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी आर्टिकल छपे हैं वो सबसे ज्यादा दिखते हैं, लोग उनको पढ़ना चाहते हैं। अब अगर आपके मन में ये आ रहा होगा यार ये अंग्रेजी में लिखे हुए आर्टिकल्स हैं, तो दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यहाँ पर आप सबसे ज्यादा कमाई जो करेंगे अपने इस नए बने हुए blogging अकाउंट के जरिए, वो आपकी होगी Google adsence से या किसी भी और कंपनी के एडसेंस से, ठीक है। मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि Google adsence के अलावा दो तीन और कंपनियां भी हैं पूरी दुनिया के अंदर जिनके अकाउंट बनाकर आप उनके विज्ञापन भी अपने इस नए बने हुए blogging के अकाउंट में या पोस्ट पे लगाकर उनसे भी कमाई करते हैं, ठीक है। तो जो भी अंग्रेजी भाषा को पढ़ने वाले लोग हैं दोस्तों, ऐसा माना जाता है, चाहे वो ठीक है या गलत है, भारत के अंदर कि उन लोगों की जेब में ज़्यादा पैसा होता है जिनको अंग्रेजी भाषा का ज्ञान होता है। अब अगर आप अंग्रेजी भाषा के आर्टिकल लिखकर यहाँ पर या ChatGPT से लिखवा कर अपने इस blogging के अकाउंट में डालते हैं, मैं आपको डालना सिखा रहा हूँ जो ट्रेंडिंग है, ओके। तो ट्रेंडिंग का मतलब हो गया लेटेस्ट है, आज की डेट में लोग क्या पढ़ना चाह रहे हैं वो गूगल ट्रेंडिंग से हमें पता चल गया और हमने क्या किया फिर ChatGPT से उसी तरह के आर्टिकल लिखवा लिए और आपके blogging अकाउंट पे डाल दिए। तो अगर आप अंग्रेजी के आर्टिकल डालते हैं जो लेटेस्ट हैं, ट्रेंडिंग हैं, ठीक है, तो आप ज्यादा कमाई करते हैं, समझ गए। तो ये एक विंडो दोबारा से यहाँ पर आपको दिख जाएगी, ये जब भी दिखे बंद करते चले जाना है। अब हमने अपना एक blogging का जो अकाउंट है उसकी थीम सेलेक्ट कर लेनी है कि वो देखने में कैसा लगेगा। लेफ्ट में जो ये थीम लिखा हुआ है यहाँ क्लिक करेंगे और उसके बाद आपके सामने बहुत सारी अलग अलग कैटेगरीज थीम्स की खुल जाएंगी। थीम्स का मतलब ये कि आपका जो ये blogging का अकाउंट है ये देखने में ऐसा लगेगा, ऐसा लगेगा, ऐसा लगेगा, ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूं कि सबसे बेस्ट जो थीम रहेगी वो यहाँ पर है। सबसे पहली तो है सिंपल के नाम से एक, ये देखिए ये सिंपल है, ओके। इस कैटेगरी के अंदर छह अलग अलग थीम्स हैं, ओके। और उसके बाद है पिक्चर विंडो, पिक्चर विंडो के अंदर तीन अलग अलग थीम्स हैं। उसके बाद है वाटरमार्क, इसके अंदर चार अलग अलग थीम्स हैं। उसके बाद है इथेरियल, इसके अंदर तीन है। और उसके बाद है ट्रैवल, इसके अंदर चार थीम्स हैं, ओके। इसके अलावा जो बाकी थीम्स हैं वो भी अच्छी थीम्स हैं, लेकिन जिस तरीके से मैं आज आपको आर्टिकल बनाकर नए blogging अकाउंट में डालना और अपनी मर्जी से ज्यादा से ज्यादा विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट डालकर ज्यादा से ज्यादा कमाई करना सिखाने जा रहा हूं, वो इन पांच अलग अलग थीम्स के ही अगर आप कैटेगरीज लेते हैं तो आपके लिए बेटर रहेगा। तो इनमें से मैं एक थीम सेलेक्ट कर लेता हूं किसी एक कैटेगरी की। तो मैंने ये एक थीम सेलेक्ट कर ली। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे, जहां अप्लाई का बटन है क्लिक करेंगे, गॉट इट पर क्लिक करेंगे। अब ये थीम यहाँ पर अप्लाई हो चुकी है, आपका जो नया बना हुआ ब्लॉगर अकाउंट है। अब हम ऊपर जाएंगे और जो आपने ये अपना नया blogging का अकाउंट बनाया है, ये अगर कोई व्यक्ति अपने मोबाइल फोन पर खोलता है लेटेस्ट ट्रेंडिंग न्यूज पढ़ने के लिए, ठीक है, तो उसको अपने मोबाइल फोन पर भी वो ठीक तरीके से दिखाई दे, ओके, उसके लिए ये सेटिंग करना आवश्यक है। उसके लिए जहां ये ड्रॉप डाउन का बटन है क्लिक करेंगे और जहां लिखा है मोबाइल सेटिंग्स यहां क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने ये विंडो खुलेगी, यहां आपने डेस्कटॉप पर क्लिक करना है। अब आप कहेंगे यार हमने तो मोबाइल फोन में दिखाने की सेटिंग करनी थी, लेकिन यहां पर हमें डेस्कटॉप इसलिए सिलेक्ट करना है कि मोबाइल फोन के अंदर डेस्कटॉप व्यू दिखेगा आपके blogging अकाउंट का, ठीक है। तो ये बिल्कुल ठीक सेटिंग है। उसके बाद सेव पर क्लिक करेंगे। अब हम दोबारा से यहीं आएंगे, लेकिन ड्रॉप डाउन पे नहीं, कस्टमाइज पर क्लिक करेंगे। अब हम अपने इस नए बने हुए blogging अकाउंट में कुछ सेटिंग्स करेंगे ताकि ये और ज्यादा सुंदर लगे। देखिए दोस्तों, अगर ये थोड़ी थोड़ी मेहनतें नहीं करेंगे, छोटे छोटे ट्रिक्स या नुक्ते नहीं लगाएंगे, तो फिर आपका blogging का जो नया या पुराना अकाउंट है उससे आप कमाई नहीं कर सकेंगे। अगर अभी तक कमाई नहीं कर सके तो अब कर लो, ये जो तरीके मैं आपको बता रहा हूँ इनको फॉलो कर लो, free के हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ लेफ्ट में आएंगे जहाँ लिखा है लेआउट, यहाँ क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज खुलेगा। अब जहाँ लिखा हुआ है बॉडी लेआउट, यहाँ पर ये यहाँ से दूसरा वाला सेलेक्ट कर लेना है और जहाँ लिखा है फुटर लेआउट, इसमें तीसरा वाला सेलेक्ट कर लेना है। ओके, ये हमने रिसर्च करके रखा है, ये बेस्ट सिलेक्शन है। उसके बाद ये जो आपका नया बना हुआ blogging का अकाउंट है उसमें जो पोस्ट डलेंगी उनकी चौड़ाई लंबाई हम एडजस्ट करेंगे। जहां लिखा है एडजस्ट विड्थ, यहाँ क्लिक करेंगे। नोट करते चले जाइए, जो भी मैं आपको डिटेल्स बता रहा हूं यही आपने अपने नए बने हुए या पुराने भी blogging अकाउंट में चेंज कर लेनी है या डाल देनी है। अब देखिए जो एंटायर ब्लॉग है यहाँ पर आपने 860 की बजाय कर देना है 1140 और जहां ये राइट साइड बार लिखा है ये क्यों है ये आप भूल जाइए, इसको कर देना है 340 और उसके बाद बाहर क्लिक करेंगे। अब देखिए सेटिंग हो चुकी है। अब देखिए सेव का जो बटन है यहाँ है, यहाँ क्लिक करेंगे तो ये सेव्ड चेंजेस दिखा देगा। तो हमारी बस इतनी सेटिंग करनी थी इस नए या पुराने blogging अकाउंट के अंदर। अब हम यहाँ पर पोस्ट डालेंगे जो हमने ChatGPT से लिखवाई है, उसके लिए बैक बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर जहां न्यू पोस्ट लिखा है यहाँ क्लिक कर देंगे। अब मैंने आपको दिखाया था कि ChatGPT से मैंने एक टाइटल कॉपी कर लिया था, ठीक है, आपको याद है, ये ChatGPT खोल के दिखा दिया, ये टाइटल था। ओके, ये जो मैंने आपको अपने ही एक टूल का इस्तेमाल करके यहाँ से आर्टिकल लिखना सिखवाया है, उसमें मैंने जो लिखवाया है आदेश या प्रॉम्प्ट, उसको फॉलो करके ये ChatGPT साइट टाइटल भी लिख कर देती है। ओके फाइन, तो वो टाइटल कॉपी कर लिया था, अब वो यहाँ पर डाल देंगे तो ये टाइटल आ गया। ओके, ये इस तरीके से लिखा गया है ChatGPT के द्वारा कि इसके अंदर वो शब्द डाल दिए गए हैं ChatGPT के द्वारा कि जिसके जरिए आपका ये आर्टिकल जो आपके blogging अकाउंट पर डलने जा रहा है वो Google सर्च में ऊपर आएगा। सबसे बड़ी चीज तो ये है कि ये ट्रेंडिंग टॉपिक है। ओके, और दूसरी बड़ी चीज ये है कि इसके अंदर वो शब्द डाले गए हैं कि ये शब्द सबसे ज्यादा Google के अंदर सर्च किए जाते हैं, तो आपका ये आर्टिकल ऊपर आएगा। समझ गए? अब जो आर्टिकल लिखा है ChatGPT ने उसको कॉपी कर लेंगे, वापस आ गए ऊपर से नीचे तक, इंट्रोडक्शन से लेके नीचे तक सारा कॉपी कर लेंगे, वापस आ गए अपने blogging अकाउंट के ऊपर और यहाँ पर पेस्ट कर दिया, ये हो गया। ठीक है, अब आप देख सकते हैं जो भी आपने यहाँ लिखा है उसके पीछे ये थोड़ा सा ग्रे कलर का बैकग्राउंड आ रहा है। ठीक है, इसको हटाना है, वो कैसे हटेगा? उसके लिए दोबारा से हम इसको अब यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे और तीन डॉट्स जो दिख रहे हैं आपको क्लिक करेंगे और देखिए ये जो आपको एक दिख रहा है क्लियर फॉर्मेटिंग, यहाँ क्लिक करेंगे और उसके बाद फिर यहाँ क्लिक कर देंगे तो देखिए वो बैकग्राउंड हट गया। अब ये जो फॉन्ट्स वगैरह हैं ये हम बदल सकते हैं। ये जो इंट्रोडक्शन लिखा है legacy of coffee with Karan, Karan Johar, ये जितनी भी डिटेल्स लिखकर दी गई हैं आपको, ये आपने इस चाहे तो इनके जो ये छोटे छोटे से ऊपर टाइटल दिख रहे हैं ये आप बदल सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए दोस्तों एक चीज और बताता चलूं, ChatGPT के जरिए आप किसी भी टॉपिक को डालकर जब भी कोई नया आर्टिकल लिखवाते हैं, चाहे यही लिखवाएं, वो ChatGPT हर बार आपको अलग आर्टिकल लिख कर देता है, हर बार यूनिक आर्टिकल लिख कर देता है, हर बार कॉपीराइट free आर्टिकल लिख कर देता है। चाहे आप इसी टॉपिक के ऊपर दस हजार या एक लाख आर्टिकल लिखने के लिए ChatGPT को बोलेंगे तो वो एक लाख के एक लाख आर्टिकल्स इसी टॉपिक के ऊपर अलग होंगे, यूनिक होंगे, कॉपीराइट फ्री होंगे। समझ गए? तो इसलिए बेधड़क होकर आप ये कर सकते हैं। तो अब मैं क्या करता हूँ, ये जितना भी आर्टिकल यहाँ लिखा हुआ है इसका मैं फॉन्ट बदल देता हूँ, साइज थोड़ा सा छोटा बड़ा कर देता हूँ और वो सब होता है देखिए यहाँ से, ठीक है। ये मैं मीडियम कर दिया, देखिए बड़ा हो गया, ओके। और उसके बाद ये जो छोटी छोटी सी हेडिंग्स हैं हर पैराग्राफ की, इसको मैं यहाँ से बोल्ड कर दूंगा। अब दोस्तों मैं आपको कुछ इस तरह के जुगाड़ और ट्रिक्स बताता हूँ जिनका इस्तेमाल कर कर आप ये इंश्योर कर सकेंगे कि आपका ये जो blogging का नया अकाउंट बना है या पुराना भी है उसके ऊपर जो भी आर्टिकल आप डालेंगे उस पर ज्यादा ट्रैफिक आए। पहली चीज तो देखिए दोस्तों ये है कि हमने शुरुआत ही ठीक की है, गूगल ट्रेंड से हमने टॉपिक निकाला जो चल रहा है आज की डेट में और उसके बाद उससे रिलेटेड लेटेस्ट यानी 2023 तक का कैसे आर्टिकल लिखवा लिया ChatGPT के जरिए, जो किसी भी मानव राइटर यानी जो एक्चुअल व्यक्ति है उसके ही जितना अच्छा होता है उससे भी अच्छा होता है। अब ये इंश्योर करने के लिए कि जो भी व्यक्ति इस पर्टिकुलर टाइटल को सर्च करके गूगल के ऊपर डालेगा सर्च करने के लिए, तो वो आपके इस अगर अकाउंट पर पहुंच जाता है blogging के अकाउंट के ऊपर, तो वो पूरा आर्टिकल पढ़े, क्योंकि वो जितनी देर तक आपके इस आर्टिकल को पढ़ेगा, ओके, हालांकि लिखा तो ChatGPT ने, तो आपको ये चिंता करने की आवश्यकता नहीं है कि इसके अंदर कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक्स तो नहीं है, तो वो तो ChatGPT ने आपको बिल्कुल करेक्ट लिख कर दिया ही है। ये ChatGPT नाम की साइट रोज इंप्रूव होती है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि हम इसको इस्तेमाल करते हैं कई घंटे रोज, तो हमें इसमें रोज इंप्रूवमेंट्स दिखती हैं और हमने इसी का जो तोड़ निकाल लिया, क्योंकि हम इस पे रोज लगे रहते हैं, मेरा स्टाफ लगा रहता है, कि हमने ये भी तोड़ निकाल लिया कि कैसे 2023 यानी लेटेस्ट आर्टिकल्स हम ChatGPT से लिखवा लें, ठीक है। तो आज के वीडियो में ये खुलासा पहली बार YouTube पर या सोशल मीडिया पर पहली बार इसी YouTube चैनल जिसका नाम है Sanjiv kumar पर हो रहा है, ठीक है। अब ये इंश्योर करने के लिए कि हमारे आर्टिकल पर आने के बाद कोई व्यक्ति ये पूरा पढ़े, ठीक है, तो उसके लिए हम यहाँ पर एक ब्रेकर लगाएंगे, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन उसको दे देंगे चार पांच छह सात लाइनों का, और उसके बाद अगर पूरा आर्टिकल उसको पढ़ना है तो यहाँ एक ब्रेकर लग जाएगा, रीड मोर का एक बटन आ जाएगा, वो उस पर क्लिक करेगा तो बाकी पढ़ पाएगा। तो इससे क्या होगा कि आपका ये जो blogging का अकाउंट है इसके ऊपर क्लिक्स ज्यादा आएंगी। आपके blogging अकाउंट पर अगर ज्यादा क्लिक्स करते हैं पूरी दुनिया के लोग या भारत के लोग, तो आपके इस पेज के ऊपर ज्यादा विज्ञापन पढ़ने वाले लोग आएंगे, ज्यादा कंपनियों के विज्ञापन blogging लगाएगा या google adsence लगाएगा या दूसरी एड कंपनियां लगाएंगी। वो मैं कैसे लगता है वो भी मैं आप, आपको आगे चलकर अभी इसी वीडियो में दिखाऊंगा। तो ये ब्रेकर लगाने के लिए आपने जहां पर भी ब्रेकर लगाना है, जहां पर भी लगाना है, सबसे अच्छा रहता है इंट्रोडक्शन के बाद ही ब्रेकर लगा दें। तो आपने आखिरी लाइन के ऊपर अपना माउस या कर्सर लेकर चले जाना है और यहाँ पर एंटर दबा देना है, ठीक है। एक स्पेस बन गया। अब तीन डॉट्स पर जाएंगे और ये ब्रेकर का बटन है, यहाँ क्लिक करेंगे तो ये कि लाइन बन गई, ठीक है। अब होगा क्या कि आपका ये जो blogging का नया अकाउंट है या पुराना अकाउंट है उसके अंदर ये एक आपका पोस्ट डल गया, ये उसका पहला इंट्रोडक्शन दिख जाएगा। और अगर किसी को सारी पोस्ट पढ़नी है तो रीड मोर पर क्लिक करेगा तो फिर ये सारी पोस्ट उसके सामने खुलेगी। ये तो सिर्फ आपको दिख रही है। उसके बाद जो आप दूसरी पोस्ट डालेंगे उसका इंट्रोडक्शन दिखेगा, तीसरी का, चौथी का, और उसका फिर रीड मोर रीड मोर करके। तो इस तरह से क्या होगा कि आपका ये जो blogging की साइट है free की या blogging का अकाउंट है, उसके ऊपर बहुत सारे आर्टिकल्स दिखेंगे जो सब के सब ट्रेंडिंग होंगे। जो भी व्यक्ति आपकी blogging अकाउंट पे आएगा वो चाहे तो उसका पहले इंट्रोडक्शन पढ़ ले, उसको इंटरेस्टिंग लगे, क्योंकि इंटरेस्टिंग लगेगा ही दोस्तों, क्योंकि ChatGPT ने लिखा है, ओके, और बिल्कुल बढ़िया है। पूरी दुनिया का कोई भी व्यक्ति चाहे वो किसी भी देश में रहता हो, अगर इसको पढ़ेगा तो वो उसको लगेगा प्रोफेशनल इंग्लिश है, चलो इसको पढ़ते हैं, इसमें ज्यादा जानकारी होगी। जो भी व्यक्ति किसी भी टॉपिक के ऊपर जानकारी चाहता है वो Google सर्च पे आके उस टॉपिक को डालता है, आपको दिख जाता है, क्योंकि गूगल ट्रेंड नाम की जो साइट है आपको बता देती है। मेरा टूल 2023 तक की लेटेस्ट आर्टिकल ChatGPT से आपको लिखवा कर दे देता है। आप अपने इस नए बने हुए blogging अकाउंट में डाल देते हैं और ब्लॉगर आपके इस आर्टिकल को इसलिए प्रमोट कर देता है क्योंकि इसके अंदर एसईओ फ्रेंडली इस तरह के शब्द या कीवर्ड्स डले हुए हैं टाइटल में भी और आर्टिकल में भी, कि ये ट्रेंडिंग हो जाते हैं और ये आर्टिकल ऊपर आता है सर्च के अंदर, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिकली सब कुछ होता है, ठीक है। तो अब हम अपने इस नए बने हुए अकाउंट में या पुराने अकाउंट में भी जो blogging का है उसमें हर पोस्ट के अंदर ऐड लगा देंगे, विज्ञापन लगा देंगे। अब यहाँ पर विज्ञापन तीन चार अलग अलग तरीकों से डलते हैं। एक तो Google adsence के जरिए डलते हैं, जो कमाई का सबसे बेहतर तरीका माना जाता है और है भी। और इसके अलावा दो तीन और भी तरीके हैं। Google adsence जैसी ही दो तीन और कंपनियां भी अब आ गई हैं मार्केट में। आप उनके विज्ञापन अपनी मर्जी मुताबिक लगा सकते हैं अब अपने इस blogging अकाउंट में। तो आप सिर्फ Google adsence ही नहीं और भी प्लेटफॉर्म्स के जरिए कमाई करते हैं। अब दुनिया की बहुत बड़ी बड़ी और छोटी छोटी कंपनियां सिर्फ Google adsence के जरिए ही सोशल मीडिया पर, जिसमें से blogging भी एक है, सिर्फ Google adsence के भरोसे नहीं बैठती हैं कंपनियां। अब वो दो तीन और कंपनियों के जरिए भी ऐड या विज्ञापन लगाती हैं। तो आप तीन चार अलग अलग तरीकों से कमाई करने के लिए तैयार हो जाइए। तो मैं Google adsence से कैसे कमाई करेंगे वो आपकी सेटिंग सबसे लास्ट में आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि Adsterra जो Google adsence की एक कॉम्पिटिटर कंपनी है उसके जरिए आप कैसे कमाई करेंगे, उसके विज्ञापन यहाँ आप अपनी मर्जी मुताबिक पहले ही दिन से कैसे लगा लेंगे, ठीक है। Google adsence तो कुछ दिनों के बाद विज्ञापन लगाएगा, लेकिन Adsterra जो उसका कॉम्पिटिटर है वो पहले दिन एक मिनट के अंदर अंदर यहाँ विज्ञापन लग जाएंगे और लोग देखना शुरू कर देंगे। तो वो Adsterra के विज्ञापन कैसे लगाने हैं, उसमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है free के अंदर, उसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो मैंने पहले से बना के रखी हुई है। उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया, क्लिक करके मेरा वो पुराना YouTube का वीडियो देख लीजिए। Adsterra के ऊपर free में पांच मिनट में रजिस्ट्रेशन कर लीजिए और उसके बाद वहां से विज्ञापन निकाल कर कैसे लगाते हैं अपने नए बने हुए या पुराने blogging अकाउंट में, ये भी मैंने वहीं सिखाया है उस पूरे वीडियो के अंदर, ठीक है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। लेकिन मैं इस पोस्ट में भी उसी तरीके से Adsterra से ही कुछ विज्ञापन निकाल कर यहाँ पर भी लगा देता हूँ। तो एड मैंने लगा दी है, अभी नहीं दिखेंगी, तब दिखेंगी जब पब्लिश हो जाएगी ये पोस्ट, ठीक है। अब वो पब्लिश पर क्लिक कर दिया, कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। ऐसा करते आपके सामने ये पेज खुलेगा। आपने जो पहली अपनी पोस्ट डाली होगी सबसे ऊपर दिखेगी, उसके नीचे आपको और पोस्ट दिखेंगी। यहाँ आप चाहें तो खुद भी अपनी इस या किसी भी पोस्ट को किसी के भी साथ शेयर कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं और देख भी सकते हैं कि देखने में कैसी लगेगी। मैं व्यू पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। अब ये देखिए, इस तरीके से किसी भी व्यक्ति को जो आपके इस नए या पुराने blogging अकाउंट पर आएगा, ये पोस्ट इस तरह से दिखेगी, डेट दिखेगी, जिस डेट को हमने डाली है उसी डेट का ट्रेंडिंग टॉपिक है और उसके नीचे शानदार अंग्रेजी के अंदर लिखा गया है। अब देखिए जो विज्ञापन है ये Adsterra और yllix नाम की दो जो Google adsence की कॉम्पिटिटर कंपनियां हैं वहां से निकालकर दो मिनट के अंदर नए बने हुए किसी भी blogging के अकाउंट में खुद आप लगा सकते हैं। मैंने उन वीडियोस के अंदर ये प्रोसेस बताया हुआ है कैसे Adsterra और yllix नाम की दो अलग अलग कंपनियों में रजिस्ट्रेशन कर लेना है और वहां से विज्ञापन खुद निकाल कर लगा लेने हैं, जबकि जो Google adsence है उसके अंदर आप विज्ञापन खुद नहीं लगा सकते हैं और तभी Google adsence आपके blogging अकाउंट में विज्ञापन लगाता है जब आपके blogging अकाउंट में या blogging पोस्ट के ऊपर काफी ट्रैफिक आने लगता है। उनका सिस्टम बहुत अलग है, ठीक है। तो ये जो कॉम्पिटिटर्स हैं Google adsence के, जिनका नाम है Adsterra और yllix, ये दो अलग अलग कंपनियों के नाम हैं, ठीक है। इनमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, वहां पर अलग अलग इस तरह के विज्ञापन अलग अलग साइजों के किस तरह से निकालने हैं और किस तरह से अपने नए या पुराने blogging अकाउंट में किसी भी पोस्ट पर कैसे लगाने हैं, ठीक है, वो आपको मैंने उन दो वीडियोस में सिखाया हुआ है। देखिए कितने विज्ञापन मैंने निकाल कर लगा दिया, अभी एक मिनट भी नहीं हुआ इस पोस्ट को डाले हुए। और इसके अंदर एक और विज्ञापन जिसका नाम होता है पोपेंडर, ठीक है, पोपेंडर, जी हाँ, वो विज्ञापन भी इस पे लगा हुआ है जिसके अंदर अगर कोई भी व्यक्ति आपके इस ट्रेंडिंग आर्टिकल को पढ़ना चाहेगा तो जबरदस्ती वो पोपेंडर जो विज्ञापन है या पोपेंडर एडवर्टीजमेंट है वो उसको पहले देखनी पड़ेगी, ठीक है। तो वो भी इसके अंदर मैंने लगाया हुआ है। तो वो भी कैसे लगाना है उन्हीं दो वीडियोस के अंदर मैंने सिखाया है, जिनके लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। उन दो वीडियोस को जरूर देख लेना है, क्योंकि अगर आपने पहले ही दिन से blogging के जरिए कमाई शुरू करनी है, Google adsence का इंतजार नहीं करना है, ठीक है, तो फिर वो दोनों वीडियोस देखकर वहां से सीखना आवश्यक है। और दोस्तों अभी कहानी पूरी नहीं हुई है, अभी मैंने सिर्फ आपको पोस्ट जो आप नहीं डालेंगे उसके अंदर बीच बीच में विज्ञापन डालना सिखा दिया है, ठीक है। अब मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये जो साइड हैं इनके अंदर भी आपने विज्ञापन लगाने हैं। अपने पूरी पोस्ट को विज्ञापनों से भर दीजिए दोस्तों। अगर कोई भी व्यक्ति आपके इस आर्टिकल को आके पढ़ता है, ठीक है, तो आप उसको जगह जगह विज्ञापन दिखाइए, ओके। और अगर वो किसी भी विज्ञापन पर क्लिक कर देता है, उसको पसंद आ जाता है, ठीक है, उसको अच्छा लगता है, ठीक है, तो फिर आप कमाई करते हैं पहले ही दिन से। ओके, अब यहाँ साइड के अंदर भी किस तरीके से विज्ञापन लगाने हैं उन दोनों साइटों से निकाल निकाल कर, जिनका नाम है Adsterra और yllix, वो मैंने उन दोनों वीडियोस में सिखा रखा है, जिनके लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूं दोस्तों क्योंकि अगर मैं आपको इस वीडियो में भी वो सब सिखाऊंगा तो ये वीडियो तीन घंटे का हो जाएगा। <laughs> ओके, तो इसलिए वो कोई आवश्यक नहीं है, आप उन दोनों वीडियोस को देख लेंगे। अब उसके बाद यहाँ पर जो मैंने सेटिंग आपको इसकी सिखाई थी थोड़ी देर पहले इसी वीडियो में, आपने कैसे इसकी जो विड्थ है यानी इसकी चौड़ाई जो है अपने आर्टिकल की या पोस्ट की वो कैसे सेट करनी है, वो इसीलिए सेट करवाई थी क्योंकि साइड में हमें जगह चाहिए थी विज्ञापन लगाने के लिए। ठीक है, तो मैं साइड में भी कुछ विज्ञापन डालकर अपनी इस पोस्ट को भर देता हूं ताकि पहले ही दिन से मैं ये उम्मीद रख सकूं कि मैं Adsterra और yllix नाम की कंपनियों से विज्ञापन डलवाकर पहले दिन से कमाई करूंगा और उसके बाद Google adsence से भी कमाई करना आपको सिखाऊंगा, आप चिंता मत कीजिए। ठीक है, इसी blogging के अंदर। तो ये दोस्तों अब आपके सामने मेरी वो पोस्ट खुली हुई है जो नए blogging अकाउंट पर मैंने आपके लिए बनाकर रखी हुई है। आपको या किसी भी व्यक्ति को जब आपके वो blogging अकाउंट पर सर्च करके पहुंचेगा तो उसको ये दिखेगा। ठीक है, ऊपर आपके इस blogging अकाउंट का नाम जो भी आप रखेंगे, यहाँ पर इंट्रोडक्शन दिखेगा। अगर उसको ज्यादा पढ़ना है तो रीड मोर पर क्लिक करेगा तो वो पूरा आर्टिकल पढ़ पाएगा। अब यहाँ पर पहले ही दिन से Adsterra और yllix नाम की जो कॉम्पिटिटर कंपनियां हैं Google adsence की, उनसे जो आप खुद विज्ञापन निकाल कर लगा सकते हैं वो मैंने आपको यहाँ लगा कर दिखा दिए हैं। देखिए कितने सारे विज्ञापन मैंने भर दिए, आप चाहो तो इसके नीचे और भर दो। ठीक है, अब अगर कोई भी व्यक्ति आपके इस आर्टिकल पर आता है और किसी पर भी क्लिक कर देता है तो वो व्यक्ति फिर उन विज्ञापनों को देख लेगा और आप कमाई करेंगे। अब यहाँ पर रीड मोर पर अगर कोई क्लिक करता है तो आप देखिए क्या होगा। ये जो मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था पोपेंडर विज्ञापन या पोपेंडर, P O P E N D E R, I think ये स्पेलिंग है, पोपेंडर विज्ञापन या पोपेंडर एडवर्टीजमेंट, अब यहाँ पर देखनी ही पड़ेगी उसको, यानी जबरदस्ती दिखाई जाएगी उस व्यक्ति को अगर उसको ये आर्टिकल पूरा पढ़ना है। रीड मोर पर क्लिक करते ही वो आर्टिकल नहीं खुलेगा, उसके सामने एक विज्ञापन खुल जाएगा जो आपको कमाई करके देगा, क्योंकि जबरदस्ती उससे क्लिक करवा लिया गया। समझ गए? अब मैं इसको फिलहाल इस विज्ञापन को अगर बंद कर देता हूं, ठीक है, अब मैं अगर रीड मोर पर क्लिक करूंगा तो मेरे से दोबारा वो एक और विज्ञापन खुलवा रहा है और उस विज्ञापन पर मुझे लेके जा रहा है जबरदस्ती। ठीक है, और इसको बोलते हैं विज्ञापन जिसका नाम है पोपेंडर। ठीक है, अब ये भी जबरदस्ती दिखा दिया। जितनी बार वो व्यक्ति इस आर्टिकल को ज्यादा पढ़ने का उत्सुक होगा वो हर बार उसके सामने एक नया इस तरह का विज्ञापन खोलकर दिखाएगा। तो चार पांच बार इस तरह से करने के बाद ही वो उसको पूरा आर्टिकल पढ़ने देगा। समझ गए? ये देखिए अब आपको ये नीचे तभी दिख रहा है जब वो व्यक्ति या आप कोई भी व्यक्ति जब तक यहाँ पर पाँच छह विज्ञापन जबरदस्ती ना देख लें। और ये नया blogging अकाउंट बनने के 30 सेकंड के अंदर ये जुगाड़, ये सेटिंग आप कर सकते हैं। कमाई थोड़ी ही शुरू होगी, लेकिन पहले ही दिन से शुरू हो जाएगी। गूगल adsence के भरोसे नहीं बैठना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गए जुगाड़। अब मैं आपको दिखाता हूं कि गूगल adsence से भी कमाई कैसे करनी है इस blogging अकाउंट के जरिए, वो भी देख लीजिए। उसके लिए मैं ब्लॉगर आपके अपने इस, अ, अकाउंट के डैशबोर्ड पर जाऊंगा। ये देखिए, ये डैशबोर्ड आ गया। एक मैंने अपनी पोस्ट डाली है, बाकी आपको यहाँ नीचे दिखेंगी। अब देखिए लेफ्ट में जहाँ अर्निंग्स लिखा है क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके सामने ये पेज खुलेगा, लिखा हुआ है अपना एक नया adsence अकाउंट बना लीजिए। यहाँ पर क्लिक करने से वो नया गूगल adsence का एक नया अकाउंट आपका बनता है। ये भी मैंने उन्हीं दोनों वीडियो में सिखा रखा है जिनमें मैंने Adsterra और yllix नाम की कंपनियों के विज्ञापन खुद निकालकर अपनी गूगल के किसी पोस्ट में लगाना सिखाया था, ठीक है। उनके लिंक्स तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हैं ही, उनमें देख लीजिएगा और गूगल का भी एक नया अकाउंट बना लीजिए, ये भी फ्री में ही बनता है। हालांकि ये जो गूगल adsence है ये कुछ समय रुकने के बाद आपकी जो blogging के ऊपर पोस्ट डली हुई है उसमें कितना ट्रैफिक आया वो चेक करके, वो जज कर कर ही विज्ञापन खुद लगाता है, आपको लगाने नहीं देता है, ठीक है। गूगल adsence की पॉलिसी अलग है, ओके, तो वो भी आप कर सकते हैं। इसका भी बेनिफिट है, लॉन्ग टर्म बेनिफिट है, बल्कि ज्यादा बेनिफिट है, लेकिन तुरंत कमाई भी तो करनी है ना अगर आप मेहनत कर रहे हैं, blogging शुरू कर रहे हैं। तो अब मैंने आपको ये तीनों तरीके बता दिए कमाई करने के अपने नए blogging अकाउंट के जरिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैंने आपको Google Trends का इस्तेमाल करके ट्रेंडिंग टॉपिक्स निकालना सिखा दिया है, फिर उन ट्रेंडिंग टॉपिक्स को कॉपी करके मेरे एक खास कमाल के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से चलने वाले एक टूल में डालकर, अ, प्रॉम्प्ट या आदेश निकलवाकर ChatGPT से लिखवाना सिखा दिया है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है दोस्तों कि मेरा ये जो खास टूल है ये कमाल करता है और ChatGPT पर 2023 तक के लेटेस्ट आर्टिकल लिखवाकर आपको दे देता है। अन्यथा 2021 तक के ही जानकारियां ChatGPT अपने आर्टिकल में लिखकर अभी तक देता था, लेकिन हमने ये जुगाड़ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से सेट करके ये जो एक खास ऑनलाइन टूल बनाकर आज आप सभी Sanjiv kumar चैनल के दर्शकों को गिफ्ट में दे दिया है। ये टूल आज से आपकी blogging के अंदर कमाई शुरू करवा देगा, क्योंकि अब आप लेटेस्ट आर्टिकल 2023 तक के ChatGPT से लिखवा सकेंगे, कॉपीराइट फ्री लिखवा सकेंगे और कमाई कर सकेंगे। तो इस तरीके से भी कमाई शुरू कर दो। देखिए दोस्तों, आजकल YouTube पर या सोशल मीडिया पर एक बिल्कुल नया ट्रेंड चला हुआ है। इस ट्रेंड के अंदर क्या होता है कि जो यूट्यूबर होता है, चाहे उसके पचास हजार सब्सक्राइबर हों या पचास लाख हों या एक करोड़ सब्सक्राइबर भी हों, वो एक पॉडकास्ट नाम का एक प्रोसेस करता है जिसके अंदर वो व्यक्ति, वो यूट्यूबर अपने सामने एक माइक को लगा लेता है और दूसरी तरफ या तो उसी के स्टूडियो में या कहीं और ऑनलाइन ही एक और व्यक्ति उससे जुड़ जाता है, उसके सामने भी एक माइक लगा होता है, ठीक है। और उस वीडियो की थंबनेल में लिखा होता है ये आदमी सिर्फ एक साल में पांच करोड़ रुपया कैसे कमाता है। आप उस थंबनेल को देखकर, पढ़कर इंटरेस्टेड हो जाते हैं और उस वीडियो में घुस जाते हैं। आप जब उस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको यह पता चलता है कि उस पूरे वीडियो में सिर्फ यही बताया गया है कि वो व्यक्ति blogging के जरिए, YouTube के जरिए या किसी और तरीके से इतने करोड़ों रुपया कैसे कमाता है, ठीक है, वो उसकी जानकारियां आपको देता है। हालांकि वो बारीकी में व्यक्ति आपको ये नहीं सिखाता है कि आप भी कैसे उसी तरीके से, चाहे वो blogging हो या YouTube हो, कैसे उतनी ही कमाई कर सकते हैं। ये जानकारी वो ये क्लेम करने वाला व्यक्ति कि वो YouTube से या blogging से लाखों करोड़ रुपया कमाता है, उस पर्टिकुलर वीडियो में नहीं बताता है और वीडियो खत्म हो जाता है। और उस वीडियो को बनाने वाला यूट्यूबर ये क्लेम करता है कि मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया है ताकि आप दर्शक लोग उस वीडियो को देखकर मोटिवेट हों, ये उसका मकसद है। लेकिन दोस्तों जो असली गेम है वो कुछ और ही होता है, वो मैं आज आपको बताता हूं, उसका खुलासा करता हूं। होता क्या है दोस्तों कि जो यूट्यूबर इंटरव्यू लेता है किसी ऐसे व्यक्ति का जो ये क्लेम कर रहा है कि वो YouTube से या blogging से इतने लाखों रुपए महीना या करोड़ों रुपए कमा रहा है, उस यूट्यूबर ने उस व्यक्ति से दो लाख, पांच लाख, दस लाख रुपया पैसा लिया होता है उस इंटरव्यू को रिकॉर्ड करके अपने YouTube चैनल पर चलाने के लिए। और इतना पैसा देकर जो दूसरा व्यक्ति अपना इंटरव्यू करवाता है उस यूट्यूबर से, उसका इंटरेस्ट क्या होता है आपको पता है? मैं बताता हूं। उसका इंटरेस्ट दोस्तों ये होता है कि आप इंटरेस्टेड हो जाते हैं, आपको लगता है यार ये आदमी इतने पैसे कमा रहा है, अगर किसी तरह से इससे कॉन्टेक्ट कर लिया जाए तो ये तरीका बता देगा या हो सकता है सिखा दे, उसके बदले में कुछ पैसे ले ले। तो आप उस व्यक्ति को सोशल मीडिया पर ढूंढना शुरू कर देते हैं क्योंकि उसका नाम वो यूट्यूबर बीच-बीच में बताता चलता है। तो आप उस व्यक्ति को ढूंढ भी लेते हैं और आपको ये पता चलता है कि वो व्यक्ति आपको एक कोर्स करवा देगा जिसके लिए वो पांच, दस, बीस हजार या एक लाख रुपया भी ले सकता है और आपको भी वो अपनी ही तरह एक कामयाब ब्लॉगर या यूट्यूबर बना देगा। बस यही गेम होता है दोस्तों। आप उस व्यक्ति को पैसे दे देते हैं, आप जैसे दर्जनों लोग उस व्यक्ति को पैसे दे देते हैं और वो व्यक्ति भी इस तरीके से बीस बीस पचास लाख रुपया कमा लेता है। तो जो यूट्यूबर है उसने उस व्यक्ति से पैसे ले लिए दो चार पांच दस लाख रुपया, और वो जो व्यक्ति है उसने आपकी जेब से वही चीज सिखाने के बदले में लाखों रुपए झाड़ लिए, जबकि वो सब का सब फेक था, उसने कुछ कमाया ही नहीं था, उसको कुछ आता ही नहीं था। तो इस तरह के जो इंटरव्यू वाले वीडियोस हैं YouTube पर चल रहे हैं, आप इनसे बच के रहिए, ये सब फेक होता है। खैर, तो जैसे मैंने आज की वीडियो में आपको जेन्युइन जानकारी दी है कमाई करने की, ऐसी ही जानकारियों वाले मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाकर YouTube पर डाल रखे हैं। मैंने अपने सभी वीडियोस की दो प्लेलिस्ट बना रखी हैं, उनके लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में क्लिक करके उन्हें भी देख लीजिए, उनसे भी फायदा उठा लीजिए। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, मुझे पूरी उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। Thank you very much.